हेलो एवरिवन तो कमिंग तो फाइनल मड्यूल अफ इस चेप्टर इस ओ मैट्रिक्स मेथड लेट वी चेक किये मैट्रिक्स मेथड है क्या पहली बात हम इसका जो है कॉंप्लीट कंसेप्ट समझ के चलेंगे अब प्रॉब्लम्स की तरफ बात में देखिए मैट्रिक्स मेथड में बेसिकली वट इस गोइंग तो एपन आपको यहां पे ना तीन एक्वेशन दिये जाएंगे लाइक यह दिया गया यह दिए वन आपको यहां पे कहा जाएगा कि बचे आप यहां से एक्स वाइ और जेट जो है के वैल्यूज को निका दिये यह तो गेट वैल्यूज ओफ एक्स वाइंड जेट तो वेसिकली वट इस एपनिगे और गिवन अ लीनियर एक्वेशन इन ट्री वरियावल वर एक्वेशन आपको जैसे यहां पे दिया जाता है मैं एक्वेशन के लिए कुछ भी लेकि चल पढ़ता हूं x plus y plus z let that be equal to 4 let it be x minus 2y plus 3z equal to 3 3x minus y minus of 2z is equal to let it be 3 मैं कुछ ऐसे रेंडम्ली यहां पर क्या किया है मैं रेंडम्ली कुछ एक इक्वेशन यहां पर एज्यूम कर लिए तो अब हमने करना क्या है हमने यहां पर x y और z की वैल्यू को निकाला है that is our basic game okay हमने यहां पर x y और z की वैल्यू को तिनों को solve करना है mean I have to get one such value of x y and z which can simplify all these three immediately मतलब what can be the solution there हमने कुछ इसरी के से यहां पर बात करके चल लिए anyhow और इसको solve करने के लिए 10th level पर आपने बहुत सारे options जो है वो adopt किये थे ओके आप क्या अगर सकते हो आप एक में से x की value को निकाल के यहां पर यहां पर फिल कर दो तो y और z की value immediately आपको मिल जाएगी but now that is something you will not be doing there क्योंकि आपको यहां पर matrix method कहा गया है तो matrix method mean I'm going to involve matrices here में को यहां पर matrices को involve करना है अब मेरी बात को समझ के चलेंगे आप यहां पी जब हम इस method को यहां पर uses में लिके चलेंगे you will be having three questions given to you like I'm given three questions right here अब अगर आप यहां पर इसको solve करना चाते हैं तो solve करने का criteria क्या है look यह जो आपके पास यहां पर left hand है that contains variables okay मैं इसको नहीं यहां पर कुछ ही है format में लिख रहा हूं actually में यह पूरे का पूरा जो है I can write this one as in a form of product of two matrices यह जो left hand है try to follow it but I'm saying here you focus on x y and z इनके coefficient आप check करिये क्या है a1 b1 c1 then यहां पर क्या है a2 b2 c2 third one में क्या है जो coefficients में देयार a3 b3 c3 then what is the variable there यहां पर variable क्या है x y z यह variable है हमारे कास यहां पर आपके पास क्या है यह d1 d2 d3 अगर आप यहां पर इन दों मैट्रीस को मैटिप्लाइ करके देखते हो suppose वह इन दों को मैटिप्लाइ करना चाहता हूं यह क्या है रो यह को लंग तो यहां पर a1 x b1 y c1 z a2 x b2 y c2 z a3 x b3 y c3 z and then यहां पर correspondingly why the equality of matrices I will be getting both side equal there you can check तो आपके आप यहां पर यह format बन जाएगा fine जब यह format बन किया इस मैटर में अगला काम हम यहां पर क्या करेंगे अब समझ के चलना I will consider this one to be equal to a यह general notation है generally हम यह use करके चलते हैं you can consider anything you like okay तो मैंने इसको matrix यहां पर a मान दिया जो variable containing करता है उसको मैंने capital x और यह जो है बचे इसको मैंने b मान दिया और यह मेरे पास यहां पर equation number बाद तो हमारे पास एक setup बन जाएगा जिसमें मेरे पास मेरे को a पता होगा x पता होगा आप क्या करोगे बचे इसका determinant निकालेंगे जब आपने इसका determinant value निकाला अब यहां पर आपके पास दो बाते होगी या तो यहां पर आपके पास determinant की value क्या आएगी node equal to 0 आएगी या फिर determinant की value क्या आएगी आपके पास 0 के एक कल आएगी सिंपल कंसेप्ट मैं कोई में इसका डिटर्मिनेट वैल्य निकालू माँ या तो वो क्या एगा या फिर क्या अगा नोट इकल टू जीरो आईगा अगर तो यह नोट इकल टू जीरो है तब आप क्या करेंगे दैन find A inverse पहले अब यह विला पार्ट लेगे चलते हैं आज हम यही पार्ट करेंगे पहले ठीक है तो अगर हमारे पास यहां पर determinant का value not equal to 0 है तो हमने क्या करना है we have to get A inverse value there remember it A inverse निकालेंगे बच्छे आप वहाँ पर अब inverse निकालेंगे तरिका आपको तो आप यहां पर क्या करेंगे एक बात या रखना देखो मेरे को भी यहां पर A को finish करना है A को finish करने के लिए मैं यहां पर क्या कर रहा हूँ मैं यहां पर A inverse से left hand पर multiply कर रहा हूँ तो because I'm multiplying by A inverse on left of AX तो A inverse से ही आप यहां पर left पर multiply करोगे कहां पर on right hand side तो यह a inverse into a क्या है आइडेंटिटी यह आपको पता है तो आइडेंटिटी को x से करेंगे आपके आपके यह matrix x आएगी तो that is how I'll be getting x value here now what is x x is something I need to find क्योंकि मेरे को x y z तो निकालना है यहां पर मेरे को यहां पर x y z को निकालना है तो मतलब मेरे को यहां पर x को निकालना पड़ेगा I hope you are getting my point what I'm saying here देखो पहले यह format लेखेंगे यह format जब आपके बन गया तो आपके बास वहां पर क्या होगा आपने पहले वहां पर determinant का value निकाल के देखना है अगर determinant का value not equal to 0 है तो वहां पर a inverse निकाल लो जब a inverse निकल जाए बापस यहां पर आ जाओ and then multiply both ends by a inverse here तो once you multiply by a inverse here मैंने यहां पर a inverse और a inverse से यहां पर multiply किया तो definitely going to end with x value है आपको वहां पर x value definitely मिल जाएगा okay तो you will be ending with x value there now but if suppose now coming towards second part अगर यहां पर determinant का value 0 आता है तो then obvious सी बात है I can't get an inverse क्योंकि inverse आपके पास basically क्या होता है adjoint of a upon determinant value of a तो a inverse तो निकलेगा नहीं वहां पर तो वहां पर हम क्या setup करते हैं वहां पर हम क्या करेंगे we will be finding adjoint of a into b वहां पर हम यह director निकालेंगे यहां पर क्या निकाल रहे थे a inverse into b हाना वहां पर क्या निकाल रहे हैं inverse से एक level जो आप तो पहले क्या होता है adjoint की बात करते हैं तो वहां पर हम adjoint of a into b निकालेंगे अब जब आप यहां पर adjoint of a into b निकालोगे ठीक है look second case चल रहा है second case में मैं आपको क्या बोला है आप determinate value check करो अगर determinate value 0 आगी तो आपने adjoint of a into b क्या होगा 0 होगा या फिर adjoint of a into b यह क्या होगा not equal to 0 होगा these are two things with you okay तो या तो adjoint of a into b की value क्या आएगी 0 आएगी या फिर adjoint of a into b क्या आएगी not equal to 0 आएगी now now what सोचो अब यहां पर आगे क्या होने वाला है look मैं आपको एक simple concept बताता हूँ आप यह जो पूरा काम है उसके basis पर चलता है मान दीजिए मेरेको two lines दीगी है how they can behave what do you think अगर दो lines मेरेको दीगी है either they will intersect तो when they intersect I'm getting one point in common तो I'm getting a unique solution or two lines they can be parallel to each other तो I'm getting no solution there because I'm not getting any common point for both of these lines जो point यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर नहीं आएगा और I can have two lines which are coincident mean when line is when when one line is lying above another line तो such lines are known to be coincident lines and how many common solution I'm going to get infinitely many solution I'm going to get वहां पर infinitely many solution आती है यह concept आपका कुछ ना कुछ इसके साथ यहां पर correlate होता है तो जब मैं यहां पर determinate की value को not equal to zero assess कर रहा हूं I'm getting inverse in that case I'll be getting always a unique solution by unique solution what I mean I'm going to get a perfect value of x, y and z वहां पर मेरेको एक x, y और z की value पका मिलेगी जब मेरे पास यहां पर यह काम होगा secondly अब चलते हम वहां पर in case अगर adjoint of a into b की value not equal to zero है fine अगर अगर वहां पर adjoint of a into b की value क्या है not equal to zero then I will find no solution there remember mean there will be no such value of x, y and z okay जो कि आपके पास सुनती हो equations को simultaneously क्या करेगी satisfy करेगी इसका मतलब यहां पर यह है and then third situation है in case adjoint of a into b यहां पर zero आता है then given set of equations they may have infinitely many solutions infinitely many solutions तो यह आपके पास जो पूरे का पूरा process है matrix method का ऐसे चलता है fine तो अगर determinant की value not equal to zero find a inverse and then multiply a inverse yb you will get x, y, z अगर determinant value is zero के एकले then get adjoint of a into b अगर adjoint of a into b not equal zero I will be getting no solution if adjoint of a into b equal to zero then I will be getting infinitely many solutions okay तो यह में पास यहां पर possibilities हैं जो बनती है फिलाल के लिए अब हम यहां पर समकी तरफ चलते हैं let we continue toward one of the problem okay क्योंकि unique solution हम कल को भी carry on करेंगे तो इसको check करते हैं इस module में let me take on to one example like I take on these three equations at a time and then I want to get the value of x, y and z if it is possible here हम पहले क्या करेंगे पहले हम यहां पर इसको properly जो है उस format में लिखेंगे जो format हमने वहां पर formulate किया था तो यहां पर क्या है सुनों पहले coefficient यहां पर 1 यहां पर 1 यहां पर 1 coefficients लेकी चल रहे हैं यहां पर क्या minus of 2 then along with this यहां पर क्या है यह आपके पास यहां पर x, y, z variables के लिए and then whatever you are having here 4, 3, 3 they have been kept here तो actual में अगर आप यहां पर इनको multiply करेंगे x plus y plus z I am going to get same thing back here तो accordingly जैसे मैं आपको बहुत है था वैसे मैं इसको यहां पर लिख लिया है जब आपने इतना काम किया इसको मैं पर a माल लेते हैं, इसको मैं यहां पर x माल लेते हैं, let it be 1 अब पहले हम यहां पर determinate की बात करते हैं अगर आप यहाँ पे इसका determinant निकालेंगे 1, 1, 1, then यहाँ पे 1 minus of 2, 3, then 3 minus of 1 minus of 2 हैं, यहाँ यहाँ पे इस matrix को determinant की form में लेके आ रहे हैं, let me solve it, अगर मैंने इसको solve किया, expand करा हूँ, मैं R1 के साथ, you can do that, तो 1 time 4 plus 3, 1 time minus of 2 minus 9, 1 time minus 1 plus यहाँ पे 6 आएगा, तो 7 plus 11, and then आपके पास यहाँ पे plus 5, तो dead value is turning out to be equal to 23, यह value में पास यहाँ पे 23 आ रही है, तो अगर आपने इसको solve किया, यहाँ पे, इसको solve करने के बाप पूरे के पूरे के पूरे को ठीक है, I'm expanding by R1, तो जब आप यहाँ पे R1 के दूर्द एगा, 1 time यहाँ पे यहाँ बनेगा, accordingly 4 plus 3, then minus of 1 time, यहाँ पे minus of 2, minus of 9, यहाँ पे minus 11, minus minus plus 11, and then finally 1, जब आप यहाँ पे third component लेके चलेंगे, तो यहाँ पे आपको जो value है, वो value वहाँ पे मिल जाएगी, anyhow, once we are done up to here, अब यह value यहाँ यहाँ पे can not equal to 0 है, मतलब now you are having complete license to get value of A inverse here, अब हम यहाँ पे A inverse को निकाल सकती है, fine, अब A inverse को निकालने के लिए, what I need to have, मिलेको minor निकालने पड़ेंगे, तो मैं यहाँ पे पहले minors को निकाल रहा हूँ, I will not be explaining that much here, मैं यहाँ पे direct value लिहूंगा, तो that can be checked, M11, 12, 13, 21, 22, 23, 31, 32, 33, तो these have been minors and then in minors के corresponding, हमारे पास यहाँ पे क्या आएंगे, co factors आएंगे, तो उनको भी यहीं पे mention कर लेते हैं, C13, 21, 22, 23, 31, 32, 33, तो let we go ahead with calculation of minors यह, तो अगर मैं यहाँ पे minor निकाले, look what I am getting here, 4 plus 3, then minus of 2 minus of 9, then M13 का अगर आपने value निकाला, minus 1 plus 6, M21 का value minus of 2 plus 1, M22 का value minus of 2 minus of 3, M23 का value minus 1 minus 3, then M31 का value अगर आपने निकाला तो that will be 3 plus यहाँ पे 2, then M32 3 minus 1, 2, and M33 minus of 2 minus 1 minus 3, hopefully these are okay, तो आप यहाँ तक महुन जाहेंगे, we will be reaching up to here, and then correspondingly, अब अगर मैं कोफेक्टर लिखने हैं, तो कोफेक्टर लिखने के लिए आप यहाँ पे 7 minus 11, मैं फिलाल के लिए इंको ऐसे लिए के चल रहा हूँ, 5 minus 1 minus 5 minus 4, 5, 2 minus 3, तो you can calculate on your own, क्योंकि previous modules में हमने बहुत सारा कामें ऐसा किया हुआ है, तो आपको यह पता है, अब यहाँ पे कोफेक्टर में आप क्या करेंगे, जहाँ जहाँ पे odd entries हैं, जहाँ पे odd sum है, fine, वहाँ पे आप sign change कर देंगे, तो यहाँ पे plus, यहाँ पे plus, I am making this one plus, and then finally, this one minus, तो अब यहाँ पे adjoint of A क्या हैगा, let me check now, adjoint of A के लिए, पहले हम यहाँ पे covector matrix लिखेंगे, 7, 11, 5, 1, minus 5, 4, 5, minus of 2, minus of 3, and then इस काम यहाँ पे transpose लिखेंगे, तो what in all we are going to get, 7, 11, 5, 1, minus 5, 4, 5, minus of 2, minus of 3, तो हम नहीं यहाँ पे transpose लिया, तो यह पूरा रो, यहाँ पे column, यह पूरा रो, आपके बस पूरा column मन गया, और यह पूरा रो, पूरा column, अब that is the value of adjoint of A, for the moment, we are going to get, अब जब आपको यहाँ पे adjoint of A मिल गया, अब हमने करना क्या है, हमने यहाँ पे, जो है, inverse को निकालना है, तो inverse क्या से निकलेगा, adjoint of, look, यह मैं पास, यहाँ पे क्या है, यह adjoint है, अगर मैं यहाँ पे inverse को निकालना चाहता हूँ, तो A inverse क्या हैगा, upon determinant आजाएगा, तो what is the value of determinant, determinant का value क्या निकाला है, 23, तो यहाँ पे क्या हैगा, 1.23, यहाँ पे क्या जाएगा, बचे, 1.23, तो यह हो गया, A inverse, I am reaching up to A inverse here, तो from adjoint, I have evaluated inverse here, now once you are having inverse with you, now, what is the final task left with you, अब आपके बास यहाँ पे जो आख्री टास्क होच है, वो क्या है, हमने यहाँ पे X value को निकालना है, and now what is X equal to A inverse into B, be careful, X यहाँ पे क्या है, A inverse into B, look, अब यहाँ पे जो X है, वो यहाँ पे क्या है, A inverse, A inverse का मतलब क्या है, 1.23, time, ओके यहाँ पे क्या आगया, 7, 1, 5, then 11, minus 5, minus of 2, then यहाँ पे क्या है, 5, 4, minus 3, into, यहाँ पे साथ में क्या आएगा, अब चेक करो, जो B है, B, आपके बास यहाँ पे क्या है, 4, 3, 3, यहाँ पे क्या है, 4, 3, 3, यहाँ पे 4, 3, 3, अब इंको multiply करके देखो, यहाँ पे multiply करके क्या आता है, 1.23 to be kept outside, इसको सबसे बाद में लेके चलेंगे, जो भी आता है, वहाँ पे, इसको सबसे बाद में डिवाइट करेंगे, पहले इंको solve करने पे focus करने, गलती से भी यह ना हो कि कहीं को multiply करना, शिरू कर दो inside, 1.23 के साथ यहाँ पे, तो ऐसा को feeling मत लेके चलना, otherwise calculation बढ़ जाएगे वहाँ पे, ठीक है, तो अब सुनों यहाँ पे, अब इनको multiply किया, तो यहाँ पे कहाएगा, 7, 4, 28, then 3, then यहाँ पे, 5, 3, 15, अब चलते हैं आगे, आगे हमार पास यहाँ पे कहाए, 11, 4, 44, minus 15, minus 2, 23, 6 आगया, then 5, 4, 20, 4, 3, यहाँ पे, कितना आएगा, 12 आएगा, minus यहाँ पे, कहाएगा, 9, तो what I'm getting here, 1 by 23, यहाँ पे, now look, 31, 15, 46 आगे, 44 में से 21, अगर minus किया, तो 23, and then 3, 23, and now, you divide by 1.23, here, तो 1.23, अगर आपने इनको divide किया, 2, 1, 1, this is what I'm going to get, and then, what is your x here, x आपके बास यहाँ पे क्या लिया था में, x, y, z के के लिया था, you can check, तो यह जो x है, यह बेसिकली यहाँ पे कहता, x, y, z, तो अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, now you can equate both of them, इनों को आप यहाँ पे equate करेंगे, तो यहाँ पे क्याएगा, x value 2 आएगी, y की value 1 आएगी, और z की value भी summarize your answer here, and you can always cross, verify whether you are right or not, आप ने करना किया, बचे, x, 2, y, 1, z, 1, टीनों को बन बन यहाँ पे substitute करके definitely check कर लिजे, एक वार, कि क्या आपके वार्समा पे right hand आगया, आगया तो आपका अंसरों के, मुर्ना कहीना कहीं पे कुछ गलती हुई ठीक है, तो इस module में हम सरफ यहाँ पे यह वार्समा को फिलाल के लिए करके चल रहे हैं, आपकमिंग मडियूल में, I think 2 or 3 lectures more, and then we are done with this complete chapter here, तो इसको अपना अच्छे से एक और प्रेक्रिस साइज करके चलेंगे, and now for today, thank you.